दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बताना चाहता हूँ कि पाँच मई से हम एक Nata की बैच स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये Nata के बैच का आपने ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर फ़ीस हम बिल्कुल मिनिमम लेते हैं और ये तीनों अटेम्प्ट के लिए आपको यूज़फुल होगी, क्योंकि यहाँ पर हम फर्स्ट और थर्ड अटेम्प्ट लेने वाले हैं उसी फीस में। तो दोस्तों, जो भी बच्चों को अपना नाम दर्ज करवाना है, यहाँ पर दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे या तो आप कॉल कर सकते हो या तो आपका नाम आप टाइप कर सकते हो। हेलो दोस्तों दोस्तों Nata के लिए प्रिंसिपल ऑफ design ये बहुत इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देख रहे हैं प्रिंसिपल ऑफ design, तो कितने प्रिंसिपल्स है, तो 51 टाइप के प्रिंसिपल्स हमें यहाँ देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पर क्वेश्चन टाइप्स मैंने लिखे हैं। तो ये क्वेश्चन टाइप्स कौन से कौन से है, तो पीटीक्यू और एमएसक्यू। तो पीटीक्यू के अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर थ्री मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है और एमएसक्यू के टू मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो टोटल जो प्रिंसिपल ऑफ design ये जो टॉपिक है, ये जो सब्जेक्ट है, इसके ऊपर लगभग ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, ट्वेंटी मार्क्स। तो ये जो सब्जेक्ट है प्रिंसिपल ऑफ design, ये कितना इम्पोर्टेंट है इससे आप समझ सकते हो। तो चलो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो है सिमेट्रिकल बैलेंस, ये तो ऐसा नाम से ही समझ में आता है कि सिमेट्रिकल बैलेंस मतलब क्या है। तो यहाँ कुछ मैं एग्जाम्पल देने वाला हूँ, तो ये एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो और समझना भी है कि सिमेट्रिकल बैलेंस में क्या होता है। तो यहाँ पर मैं छोटे-छोटे दो तीन एग्जाम्पल यहाँ आपको निकाल के दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ देखेंगे कि एक सर्कल इस साइड में, एक छोटा सर्कल यहाँ, एक छोटा सर्कल इधर है, ये वापस एक सर्कल है, सेम यहाँ पर भी छोटे-छोटे सर्कल्स हम दो निकालते हैं। तो ये जो हमने design बनाया है, या तो बीच में और एक सर्कल ले लेते, ये जो भी हमने design यहाँ पर क्रिएट किया है, अगर इस टाइप में इसको हम कट करते हैं तो भी ये सिमेट्रिकल बैलेंस दिखेगा। यहाँ से भी अगर कट करते हैं तो भी ये सिमेट्रिकल लगेगा, क्योंकि सेम सेम पार्ट यहाँ पर सेम यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। इस एंगल में भी अगर हम कट करते हैं, मैं कलर थोड़ा दूसरा लेता हूँ कट करने के लिए, तो इसमें भी आपको सिमेट्री नज़र आएगी, ये पार्ट और ये पार्ट। ऐसा भी अगर हम कट करते हैं तो भी हमें सिमेट्री नज़र आएगी। तो सिमेट्रिकल बैलेंस में ये एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप कैसा भी अगर कट करेंगे तो यहाँ पर सिमेट्रिकल बैलेंस आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट और एक एग्जांपल देता हूँ मैं सिमेट्रिकल बैलेंस का। तो ये एग्जांपल आप देख सकते हो। अगर हम एक फ्लावर निकालते हैं, अगर हम ऐसा कट करते हैं तो भी सिमेट्री आती है, इस टाइप में कट करते हैं तो भी सिमेट्री हमें मिलती है। नेक्स्ट अगर हम देखेंगे तो अगर ऐसा भी अगर हम कट करते तो भी हमें ये दो पार्ट में सिमेट्री मिलेगी। नेक्स्ट इस टाइप में भी कट करते तो भी हमें सिमेट्री मिलेगी। तो दोस्तों आपको ये बात समझ में आई होगी कि सिमेट्रिकल बैलेंस किसको कहते हैं। तो सिमेट्रिकल बैलेंस में किसी तरह भी हम कट अगर करेंगे तो ये सिमेट्रिकल बैलेंस में होता है। तो दोस्तों Nata के लिए ये बहुत टॉपिक्स, प्रिंसिपल design के जो टॉपिक्स है ये बहुत मायने रखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क भी बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे असिमेट्रिकल बैलेंस। असिमेट्रिकल बैलेंस तो यहाँ असिमेट्रिकल बैलेंस किस तरह दिखता है उसके कुछ एग्जाम्पल मैं यहाँ दो तीन एग्जाम्पल आपको देना चाहता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो दोस्तों ये एक मैंने टाइप निकाला है। तो यहाँ पर अगर हम कुछ छोटे बड़े सर्कल्स लेते हैं और इस साइड में अगर हम बड़े बड़े सर्कल्स और कुछ छोटे सर्कल्स यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर हम कोई भी टाइप में इसको अगर कट करेंगे तो ये असिमेट्रिकल लगेगा। यहाँ से भी हमने अगर कट किया तो भी ये असिमेट्रिकल लगेगा, क्योंकि यहाँ देखेंगे आप ये दो सर्कल आए, इस साइड में ये सर्कल बड़ा है, इस साइड में ये, तो ये असिमेट्रिकल का एक एग्जाम्पल मैंने दिया। आप कहाँ से भी कट करो ये इसकी सिमेट्री नहीं दिखेगी। नेक्स्ट दूसरा एक हम टाइप देखते हैं असिमेट्रिकल, असिमेट्रिकल बैलेंस का। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर मैंने एक इस टाइप का एक ऑर्गेनिक शेप मैंने निकाला है। इसको भी अगर हम कट करते हैं तो भी ये ऐसे असिमेट्री आ गई। इस तरह भी कट करते हैं तो भी असिमेट्री आ गई। यहाँ से भी करेंगे तो भी ये पार्ट और ये पार्ट सेम नहीं है। और असिमेट्रिकल बैलेंस क्या है और सिमेट्रिकल बैलेंस क्या है। तो सिमेट्रिकल बैलेंस में आपको कहाँ से भी कट करेंगे तो उसके दो पार्ट सेम आएंगे, असिमेट्रिकल बैलेंस में उसके सेम पार्ट नहीं आएंगे। नेक्स्ट थर्ड जो है ये रेडियल बैलेंस। अभी रेडियल बैलेंस क्या होता है ये हमें हम देखेंगे। या नंबर वन, तो इस टाइप में कुछ आपको दिखेगा, ये अंदर से बाहर के तरफ आ रहा है। इस टाइप में आपको ये रेडियल बैलेंस के एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे। ये एक एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट हम देखेंगे, यहाँ पर मैं दो तीन एग्जाम्पल देने वाला हूँ, ये आपको समझना है ये एग्जाम्पल किस तरह आपको दिखते हैं। तो ये भी एक रेडियल बैलेंस का एग्जाम्पल मैं यहाँ दे रहा हूँ। तो ये इस तरह जैसे कि हम पानी में पत्थर मारते तो वो जो सर्कल सर्कल बाहर निकलते वो भी रेडियल बैलेंस का ही एक एग्जाम्पल हम सोच सकते हैं। तो इस तरह ये रेडियल बैलेंस का एक एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट हम बिल्डिंग या जो आर्किटेक्चर में डोम्स देखते हैं, इसमें इस तरह का आपको देखने को मिलेगा आर्किटेक्चर कंस्ट्रक्शन। तो भी ये एक रेडियल बैलेंस का एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो यहाँ एक सर्कल निकाला है मैंने और इस तरह के कुछ लाइंस निकालूंगा। ये भी रेडियल बैलेंस का एक एग्जाम्पल हमें देखने को मिलेगा। तो दोस्तों रेडियल का एग्जाम्पल मैं यहाँ दे रहा हूँ। तो इस तरह भी हमें ये रेडियल बैलेंस का एग्जाम्पल देखने को मिलेगा। यहाँ पर इसी टाइप में जो निकाला है, यहाँ से देखो ये छोटा है, उससे थोड़ा बड़ा, उससे थोड़ा बड़ा, उससे थोड़ा बड़ा, उससे थोड़ा बड़ा, तो इस टाइप में आपको ये देखने को मिलेंगे। मतलब छोटे से बड़े बड़े होते जाते हैं, सेंटर से जो निकलते हैं पार्ट। तो इस तरह ये रेडियल बैलेंस का एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ दिखाया। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम, नेक्स्ट प्रिंसिपल क्या है? तो मूवमेंट। यहाँ पर आप देख रहे हैं मूवमेंट। मूवमेंट आप देख सकते हो मूवमेंट किस तरह के होते हैं। तो यहाँ कुछ मूवमेंट के मैं दो तीन एग्जांपल आपको देना चाहता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर हमने कुछ डॉट्स लिए और ऐसे दिखाए तो ये हो गया मूवमेंट। ये जाने वाला, इस साइड में जाने वाला ये मूवमेंट हो गया। इसी तरह आप ये सिर्फ डॉट से भी दिखा सकते हो, सर्कल से भी दिखा सकते हो, जो कि बड़े से छोटा छोटा होते जा रहा है और इसकी मूवमेंट हमें नज़र आ रही है। तो भी ये एक एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट हम अगर बर्ड देखते हैं, शाम के समय जो बर्ड्स, बहुत सारे बर्ड्स, यहाँ पर ये बर्ड्स दिखा रहा हूँ मैं। तो ये सारे बर्ड्स ये जाते हुए अगर दिखते हैं हमें या आते हुए दिखते हैं, मूवमेंट हमें नज़र आते हैं। उसमें पार्ट जो भी दिख रहे हैं उसमें अगर मूवमेंट अगर दिख रही है तो दोस्तों ये दो तीन एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ पर मूवमेंट के दिखाए हैं। ये भी एक मूवमेंट नज़र आएगी। नेक्स्ट और एक टाइप मैं दिखा देता हूँ कि इस तरह अगर ये पेड़ की टहनी है और इस तरह ये, तो यहाँ पर भी आपको ये मूवमेंट ही दिखेगा। तो ये जो मूवमेंट दिख रही है, इस तरह की मूवमेंट यहाँ से जाते हुए या आते हुए कोई भी, तो ये मूवमेंट के मैंने यहाँ एक चार पांच टाइप आपको समझाने के लिए निकाल के दिखाए हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम, रिदम। इसमें तीन टाइप आते हैं। फर्स्ट है रेगुलर रिदम, सेकंड है अल्टरनेट रिदम और थर्ड है प्रोग्रेसिव रिदम। तो ये तीनों टाइप यहाँ पर देखते हैं। रेगुलर रिदम क्या होता है? तो रेगुलर रिदम जो है, यहाँ पर मैं सर्कल के एक शेप लेकर दिखा रहा हूँ कि ये एक सर्कल हो गया, सेम डिस्टेंस पे दूसरा सर्कल मैंने लिया, सेम डिस्टेंस पे तीसरा लिया। तो इस टाइप में सेम डिस्टेंस में अगर आपको ऐसे कोई भी पैटर्न नज़र आते हैं तो उसको हम रेगुलर रिदम बोलेंगे, रेगुलर रिदम। नेक्स्ट है अल्टरनेट रिदम। अल्टरनेट रिदम में भी मैं यही पैटर्न यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर एक सर्कल, ये पास पास में दो आ गए, एक दूर आ गया, इसका डिस्टेंस और इनके डिस्टेंस में फ़र्क है। फिर से सेम डिस्टेंस, ये जितना डिस्टेंस है उतना ही डिस्टेंस, फिर दो। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ एक सिंगल है, ये डबल है, ये सिंगल है, ये पास पास में डबल है, ये सिंगल है। तो अल्टरनेट मतलब कि ये यहाँ पर आ गया और ये रिपीट यहाँ पर आ गया, तो ये अल्टरनेट हो गया है, एक छोड़ के एक। तो यहाँ पर आप देखेंगे अल्टरनेट किस तरह यहाँ दिखते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक यहाँ पर है रिदम का प्रोग्रेसिव। यहाँ पर अगर देखेंगे प्रोग्रेसिव का मतलब कि उसमें बढ़ोतरी हो रही है, तो यहाँ पर ये फिर से वही पैटर्न यूज़ करता हूँ, ये एक डॉट, फिर यहाँ पर ये दो, फिर one two three, same size के रहेंगे। यहाँ पर एक आ गया, यहाँ दो आ गए, यहाँ तीन। तो यहाँ आप देख सकते किस तरह ये प्रोग्रेस होते हुए दिखता है। इस रिदम में आपको ये वन, फिर ये टू, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फोर, फिर आगे फाइव, तो इस तरह प्रोग्रेस होते हुए आपको प्रोग्रेसिव रिदम में दिखेगा। तो दोस्तों यहाँ हमने देखा है प्रिंसिपल ऑफ design के कुछ टॉपिक्स। यहाँ पर मैंने फाइव टॉपिक्स आपको बताया है। मैं ज़्यादा बड़ा वीडियो तो नहीं बना सकता हूँ क्योंकि हमें अपलोड करने में थोड़ा दिक्कत होती है यहाँ पर, इसलिए मैं थोड़े छोटे ही वीडियो बनाऊँगा। तो वीडियो आप अगर सब देखेंगे तो आपका नॉलेज बढ़ेगा। तो दोस्तों Nata के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं यहाँ डाल रहा हूँ, तो प्लीज़ आप शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना। और भी आपको कुछ कुछ क्वेश्चंस होंगे तो कमेंट्स में ज़रूर लिखना है। वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट्स में लिख के आपको बताएं। Thank you, thank you very much.